पुनीत के शो से जाने के बाद बिग बॉस को बहुत लॉस हो रहा है और अब मेकर्स कोशिश कर रहे हैं कि Puneet Superstar को शो में वापस लाया जाए। तो क्या Puneet Superstar की वाइल्ड कार्ड से शो में दोबारा एंट्री हो सकती है? इस बारे में आज हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर तुम्हें भी लगता है कि Puneet Superstar को शो में दोबारा एंट्री देनी चाहिए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। सो, जैसा कि तुम्हें पता ही है कि Puneet Superstar के बिहेवियर की वजह से काफ़ी कंटेस्टेंट्स इरिटेट हो गए थे और जिस वजह से बिग बॉस ने भी गुस्से में आकर Puneet Superstar को वोटिंग के थ्रू शो से बाहर कर दिया था। अब इससे बिग बॉस को नुकसान तो नहीं बल्कि फ़ायदा ही हो रहा है, क्योंकि भले ही बिग बॉस को काफ़ी हेट दिया जा रहा है पर साथ ही काफ़ी लोग बिग बॉस को देख भी रहे हैं। इस चीज़ को ढंग से जानने के लिए कि ऐसा पुनीत ने क्या किया उन 12 घंटे में कि लोग उनसे 12 घंटे भी नहीं झेल पाए और सिर्फ 12 घंटे में ही उन्हें शो से बाहर कर दिया गया। तो फिलहाल तो इस वजह से बिग बॉस की काफ़ी ज़्यादा हाइप बढ़ गई है। और जैसा कि तुम्हें पता है कि यार बिग बॉस में जब Puneet Superstar एंट्री ले रहे थे तब उनकी रैंक को 2 से सीधा घटाकर 10 पर ला दिया गया था। मे बी ये भी एक स्ट्रैटेजी हो बिग बॉस की, ताकि इस चीज़ को लेकर Puneet Superstar को गुस्सा आए और वो घर में जाने के बाद थोड़ा ड्रामा क्रिएट करें। वेल, थोड़ा तो ड्रामा क्रिएट नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा ड्रामा क्रिएट हुआ, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बिग बॉस के लिए अगर उसे व्यूज़ वगैरह चाहिए तो। और तुम्हें पता ही है बिग बॉस कैसे भी करके अपने घर में ड्रामा तो करवा ही लेता है और उनको जल्दी निकाल देना भी एक स्ट्रैटेजी का पार्ट हो सकता है, क्योंकि अगर उनको स्टार्टिंग में रखा तो उससे एक हाइप तो मिली गई ऑलरेडी और काफ़ी लोग देखने आ गए, लेकिन उनको जल्दी निकाल दिया है तो उससे एक बेनिफिट ये भी है कि जब वो चले गए तो थोड़ी बहुत हाइप गिरेगी, जो उनको लोग देख रहे थे वो नहीं देखेंगे। लेकिन फिलहाल लोगों का फोकस उन पर भी जा रहा है जो बाकी कंटेस्टेंट्स हैं, अभी थोड़ा बहुत ही जा रहा है। लेकिन ये बात पक्की है कि अगर Puneet Superstar इस टाइम शो में होते तो वो थोड़ा बहुत फोकस भी बाकी लोगों पर नहीं जाता, क्योंकि Puneet Superstar महफिल लूटने में यार एकदम माहिर है। फिलहाल के लिए मुझे लगता है कि बिग बॉस में पुनीत की एंट्री नहीं होगी, कुछ टाइम बाद हो सकती है, क्योंकि फिलहाल ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हाइप है बिग बॉस के पास, ऑलरेडी उसमें फुकरा इंसान भी है जिसके लिए काफ़ी लोग देख रहे हैं। तो फिलहाल तो Puneet Superstar की एंट्री होना थोड़ी मुश्किल है। थोड़ी बहुत वो कोशिश करेंगे ना कि भाई और कंटेस्टेंट्स को भी देखें लोग, ताकि उनकी कुछ ऑडियंस वहाँ पर जमे। तुम्हें क्या लगता है कि बाद में जब भी अगर Puneet Superstar को मौका मिलता है, क्या उन्हें शो में वापस आना चाहिए या मना कर देना चाहिए? ये चीज़ कमेंट में ज़रूर बताना।